हलो दोस्तों मैं हूँ आपका होस्ट यूसफ जैक्स और हमारे पास है वीवो का वीवो V29E तो जैसा कि आप देख सकते हो वीवो V29E के अंदर कर्व डिस्पले आता है इसके लिए हमें चाहिए कर्व डिस्पले वाला टेंपर्ड ग्लास तो आज इस वीडियों हम देखने व वो टेंपर्ड ग्लास नहीं है उससे आपके फोन को प्रोटेक्शन नहीं मिलने वाला है वो दो चार दस दिन एक महीना में आपका उखड जाएगा ठीक है आपको चाहिए एक पॉफेक्ट टेंपर्ड ग्लास और क्यूंकि आपका डिस्पले कर्व है तो इसके लिए नॉर दोनों चीजों का खास इस्तमाल यहाँ पर होने वाला है सबसे पहले इस पाउच को खोल लेते हैं इसके अंदर से यहाँ पर दो तीन तरह के कंटेंट निकलते हैं ठीक है सबसे पहले आपको वेट वाइप निकलेगा वेट वाइप से यानि कि यह गीला होगा बायचांस अगर यह सूखा निकल जाए तो कोई दिक्कत नहीं है थोड़ा सा पानी या कॉलीन कुछ भी लगा दो बस तेल बगारा मत लगाना ठीक है और इससे अपने फोन के स्क्रीन को बढ़ियां से रब करके साफ कर दीजिए अगर आपका फोन नया है तो ज्यादा साफ करनी के ज उसके बाद यहां पर आपको dust sticker छोटे-छोटे absorber मिलते हैं इसको आप अपने फोन के उपर में और नीचे में लगा दोगे जहां पर के speaker के hole होंगे ठीक है जो भी hole होगा उस पर लगा देना क्योंकि बहुत सारे लोगों का शिकायत आता है कि भाई UV temperature लगाने के बाद आव और बढ़ियां से पोच लेते हैं उसके बाद आप याद रखिए UV temperature class के पीछे फिल्म होगी पतली सी उसको आप phone से थोड़ा हटा के remove कीजिएगा ठीक है क्योंकि phone पे अगर लगा के remove करोगे तो हो सकता है कि उससे कुछ dust गिर जाए phone के उपर अब जो हमारी glue की bottle थी उसको अपने phone के screen पे आप डालिएगा ठीक है डालने के बाद देखिएगा कि वो बायाद आया तो नहीं भाग रहा है अगर वो बायाद आया भाग रहा है कुछ से तो मतलब कि आपका phone एकदम सही flat surface पे नहीं रखा हुआ ठीक है full bottle glue मत डालिएगा उतना का जरूरत नहीं है आध microphone का hole वो आपको alert रहना है ठीक है और उसको बायाद आया फेरना नहीं है ठीक है एक बार आपने UV tempered display पर रख दिया फिर आपको उसको उखाड़ना नहीं है ठीक है normal tempered glass में हम लोग उखाड़के दोबारा लगा देते हैं यहां नहीं होगा अगर आपको लगता है कि कहें ज उसको जरा सा ऊपर जरा सा नीचे की तरफ आप हिला देंगे जैसा कि आप देख सकते हैं मैं यहां पर कर रहा हूं वैसा करने से क्या होगा सारा का सारा air particle automatic निकल जाएगा देख सकते हैं बारा देख सकते हैं अप हो गया पूरा complete अब इसके बाद आपको इसको सूखने के लेकिन ऐसे नहीं छोड़ना है ठीक है अगर यूवी ग्लू कहीं से आपको निकलता वाद दिख रहा है तो आप उसी वक्त पोज दीजे कोई दिक्कत नहीं है वह साफ हो जाएगा बाद में भी रबड की तरह निकल जाता है ऐसा कोई दिक्कत नहीं होता है पहुत सारा मित है इसके उपर किसे प्रॉब्लम होती है ऐसा कुछ नहीं है इसी ली रिमूव भी हो जाता है कोई दिक्कत नहीं है ठीक है अब आपको यूवी लाइट इसके उपर कंटिनेसली 10 से 15 मिनिट के लिए मारनी है अब यह आपके उपर है आप यूवी लाइट 10 मिनिट मारो 15 प्लस थोड़ा 10 मिनिट यूवी लाइट मारने के बाद 10 मिनिट आप इसको धूप में रख दो या 5 मिनिट धूप में रख दो बहुत जल्दी सूख जाएगा क्योंकि धूप से भी यूवी लाइट निकलती है ठीक है यहाँ पर जैसा कि हम कर रहे है उपर नीचे उपर न परस रही है मैंने फोन को पोच्छा और दोबारा से देखाया जैसा कि आप देख सकते हैं पूरी तरीके से यह साफ हो जाता है यह जो टेमपर्ड ग्लास है यूवी वाला यह स्प्लैश प्रूफ होता है यानि कि इस पर फोन के उपर कोई भी पानी वगरा आएगा तो वह एजिली जो है ससर जाएगा यह इसके अंदर खास फीचर देखने को मिल जाता है